JEE Mains के एग्जाम में ये क्वेश्चन छह बार आ चुका है। अरे भाई फालतू का मजाक मत कर यार। मैं कोई मजाक नहीं कर रहा हूँ, भरोसा नहीं है तो खुद ही देख लो। फरवरी 25 2021 शिफ्ट टू, सितंबर 2 2020 शिफ्ट वन, जनवरी 7 2020 शिफ्ट टू, jee main 2015, जुलाई 25 2021 शिफ्ट वन, फरवरी 26 2021 शिफ्ट टू। ये सारे के सारे जो क्वेश्चंस हैं इनको सॉल्व करने का एक ही तरीका है और मैं काफ़ी ज़्यादा श्योर हूँ कि इस सवाल के आने की प्रोबेबिलिटी इस साल भी काफ़ी ज़्यादा है। भरोसा नहीं है तो आने वाले पेपर में खुद ही चेक कर लेना, एक ना एक शिफ्ट में से प्रोबेबली ये आएगा ही आएगा। पर ऐसा हो कैसे सकता है? JEE Mains जो एक इतना बड़े लेवल का नेशनल एग्जाम है उसमें क्वेश्चंस रिपीट कैसे हो सकते हैं? इस चीज़ को ध्यान से समझते हैं। हर सिस्टम में कोई ना कोई फ्लॉज होते ही हैं, कोई भी सिस्टम हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट नहीं होता। तो JEE Mains के जब सवाल बनाए जाते होंगे तो वो एक सर्टेन प्रोसेस से बनाए जाते होंगे। जब कोई प्रोफेसर क्वेश्चंस को छांट रहा होता होगा तो उसकी कोई सर्टेन माइंडसेट रहती होगी, कोई साइकोलॉजी होती होगी क्वेश्चंस को पिक करने के लिए। तो अगर कोई इंसान इस चीज़ पर थोड़ा ढंग से पॉन्डर करे और डेटा को ढंग से इंटरप्रेट करना जानता हो तो वो पेपर के बारे में काफ़ी सारी चीज़ें प्रिडिक्ट कर सकता है। ये मैंने तुम्हें सिर्फ एक सवाल का एग्जाम्पल दिया है, ऐसे हर चैप्टर में बहुत सारे रिपीटेड क्वेश्चंस होते हैं, रिपीटेड कंसेप्ट्स होते हैं जो कि एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं। फॉर the same reason मैं अपने मैथ सिंप्लीफाइड के प्रोग्राम में ये चीज़ आपके लिए अवेलेबल करवाने वाला हूँ। हर चैप्टर में से कौन से ऐसे कंसेप्ट्स हैं और कौन से ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं। और मैं सिर्फ ऐसा नहीं करने वाला कि मैंने आपको लाके कंसेप्ट या फिर सवाल दे दिए, मैं साथ में प्रूव भी दूंगा कि देखो भाई ये इस पेपर में इतनी बार रिपीट हुआ है, ये पर्टिकुलर कंसेप्ट है जो इन इन सवालों में रिपीट हुई है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। करना तो हमको पूरा ही चैप्टर है, पर ऐसी चीज़ है जो बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली रिपीट होती है उनको हम रेगुलरली रिवाइज कर सकते हैं और उनको थोड़ी रिलेटिवली ज़्यादा इंपॉर्टेंस के साथ ट्रीट कर सकते हैं, जो कि आपको एक बहुत ज़्यादा मासिव कॉम्पिटिटिव एज दे सकता है। ये इस प्रोग्राम का सिर्फ एक फीचर है, इसके अलावा दो फीचर्स और है जो कि आप वेबसाइट पर जाके देख सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Also for some reason we are taking limited enrolments for now. हो सकता है ये लिमिट फ्यूचर में हट जाए, बट अभी तो लिमिटेड ही है, तो अगर आप एनरोल करना चाहते हो तो it's best to register as soon as possible. That's all for this video, see you in the next one.